जी हाँ दोस्तों, भारतीय टीम ने तीसरा टी ट्वेंटी मैच न्यूजीलैंड को बहुत बुरी तरीके से हराया, जिसकी जीत के हीरो रहे Axar Patel. जी हाँ दोस्तों, Rohit Sharma ने बल्लेबाजी सबको अपना दीवाना बना लिया, लेकिन Axar Patel ने बड़े ही साइलेंट किलर के तौर पर दोस्तों न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों को धाराशायी कर दिया, वो भी पावर प्ले में। जब पावर प्ले में बल्लेबाजों का बल्ला आग उगलता है और गेंदबाजों की जमकर पिटाई होती है। दरअसल दोस्तों Rohit Sharma की रणनीति और Axar Patel की यहाँ पर दिमाग पढ़ने वाली एक ऐसी तकनीक ने यहाँ पर न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों को रन नहीं बनाने दिए, जिसको सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। आपको बताने वाले हैं Axar Patel की दोस्तों तीन ओवर के अंदर डाली गई इस जादुई गेंदबाजी के स्पेल के बारे में कि किस तरीके से उन्होंने तीन ओवर के अंदर ही पूरा मैच पलट दिया और साथ ही साथ नौ रन देते हुए यानी कंजूसी से गेंदबाजी करी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में और तीन विकेट चटका ली पावर प्ले के अंदर, जिसके सपने बड़े से बड़े गेंदबाज देखते हैं। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पा सकें। तो इंडिया ने दोस्तों पहली पारी के दौरान एक सौ चौरासी सात विकेट के नुकसान पर बनाए थे, लेकिन एक चीज Rohit Sharma समझ चुके थे कि ईडन गार्डन के मैदान पर दोस्तों स्पिन गेंदबाजों की मदद मिल रही है। जब मिचेल सेंटनर ने अपने एक ओवर में दो वाइड गेंद देते हुए दो विकेट चटकाए थे, उसके बाद जब अगला ओवर लेकर आए तो एक और विकेट Rishabh Pant के रूप में चटकाया और Rohit Sharma को खुद ईश सोढ़ी ने आउट किया था। तो ये चीज Rohit Sharma बहुत बखूबी समझ चुके थे और उन्होंने पावर प्ले खत्म होने का इंतजार नहीं किया। जो गलती मिचेल सेंटनर ने की वो गलती Rohit Sharma ने नहीं की, क्योंकि पावर प्ले में Rohit Sharma को गेंदबाजी नहीं कराई थी मिचेल सेंटनर ने, वो पावर प्ले के बाद आए थे सातवें ओवर से। लेकिन न्यूजीलैंड जब बल्लेबाजी कर रही थी तो यहां पर टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma ने पावर प्ले में ही Axar Patel को तीसरा ओवर थमा दिया, जहां पहली ही गेंद पर डैरिल मिचेल के रूप में पावर प्ले में विकेट लेकर दिया Axar Patel ने। और उसी ओवर की आखिरी गेंद पर भी दोस्तों मार्क चैपमैन के रूप में Axar Patel ने एक और विकेट लेकर दिया। डैरिल मिचेल का विकेट Harshal Patel ने पकड़ा था और मार्क चैपमैन को तो स्टंप आउट किया था Rishabh Pant ने, बहुत दूर निकल चुके थे क्रीज से यहां मार्क चैपमैन। उसके बाद दोस्तों यहां पर हमें देखने को मिला Rohit Sharma ने एक ओवर कराया, फिर उसके बाद जैसे ही दूसरा ओवर दिया यानी कि पांचवा ओवर मिला Axar Patel को, तीस रन तब तक बन चुके थे न्यूजीलैंड की टीम के। लेकिन यहां पर ग्लैन फिलिप्स जो पिछले मैच में सबसे खतरनाक पारी खेल रहे थे टीम इंडिया के खिलाफ, उनका विकेट लिया यहां पर Axar Patel ने और सीधा क्लीन बोल्ड। तो ये चीज दोस्तों Rohit Sharma की बहुत अच्छी लगी कि वो रणनीति बहुत जल्दी बनाते हैं और रणनीति कारगर भी साबित होती है। यही नहीं दोस्तों, जो चौथा विकेट गिरा टीम न्यूजीलैंड का, सबसे बड़ा विकेट इस मुकाबले का, वो था मार्टिन गप्टिल के रूप में। जैसे ही देखा मार्टिन गप्टिल थोड़े खतरनाक साबित हो रहे हैं, छत्तीस पर इक्यावन बना चुके थे, चार चौके एक छक्के की मदद से बॉलर Yuzvendra Chahal जो टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट गेंदबाज माने जाते हैं उनको लगाया और Suryakumar Yadav के रूप में यहां पर कैच पकड़ा Suryakumar Yadav ने और मार्टिन गप्टिल का विकेट एक और स्पिनर ने लेकर दिया। इसके बाद तो बचा कुचा मैच का काम दोस्तों तमाम कर दिया तेज गेंदबाजों ने। लेकिन Axar Patel दोस्तों सचमुच यहां पर मैन ऑफ the match के प्रबल दावेदार हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो Rohit Sharma ने दोस्तों जो काम किया वो काबिल तारीफ भरा था। पहले मुकाबले में हम सभी ने देखा किस तरीके से हमने देखा Rohit Sharma ने एक बेहतरीन पारी खेली थी, लेकिन फिर भी उन्हें मैन ऑफ the match का खिताब नहीं मिला था।
दूसरे मुकाबले में Harshal Patel को मैन ऑफ the match खिताब मिला। Rohit Sharma ने वहां पर भी दोस्तों पचपन रन बनाए। तीसरे मुकाबले में भी Rohit Sharma ने छप्पन रन की पारी खेली, बेहतरीन पारी खेली। जब सामने से विकेट जा रही थी उसके बावजूद भी उन्हें मैन ऑफ the match नहीं मिला और Axar Patel को मिला। तो रणनीतियां Rohit Sharma की है, दिमाग Rohit Sharma का है, लेकिन हाँ Axar Patel ने काम किया तो Axar Patel का नाम होगा। तो दोस्तों ये था Axar Patel का वो जादुई स्पेल, Rohit Sharma की रणनीति जो टीम इंडिया ने मैच पलटने में कारगर साबित हुई। न्यूजीलैंड की टीम सेकंड इनिंग में एक सौ ग्यारह रन बना सकी थी और दसों विकेट चटका दिए थे टीम इंडिया के गेंदबाजों ने, जिसमें Axar Patel ने तीन ओवर में नौ रन देते हुए तीन विकेट चटकाए। Harshal Patel ने दो विकेट, Venkatesh Iyer, Yuzvendra Chahal और चहल ने चहर ने भी दोस्तों एक एक विकेट चटकाया। Bhuvneshwar Kumar का खाता खाली रहा। लेकिन तारीफ करनी होगी Axar Patel की कि Ravichandra अश्विन की गैर मौजूदगी में उन्होंने स्पिन गेंदबाजी को बहुत बखूबी से निभाया, वरना अगर Yuzvendra Chahal के भरोसे रहते तो दोस्तों वो तो मिडिल ओवर में ज़्यादा विकेट लेते हैं, तो मिडिल ओवर तक तो न्यूजीलैंड के बल्लेबाज धाराशाही कर देते टीम इंडिया के गेंदबाजों को। तो यहाँ पर तारीफ के योग्य हैं Axar Patel की ये जादुई गेंदबाजी। 3rd T20I match जीतकर टीम इंडिया ने तीनों मैच की सीरीज अपने नाम कर ली, क्लीन स्वीप हासिल करा न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय मैदानों पर। Next9Sports की रिपोर्ट।